Nupur Sharma Nupur Sharma ने हाल ही में जो बयान दिया उसके लिए माफ़ी तो मांगी ही, साथ ही उसे पार्टी ने निकाल भी दिया। इससे बड़ा एक्शन और क्या लिया जा सकता था? उन्हें पार्टी से निकाला गया और सख्त हिदायत दी गई। उसके बाद भी कुछ मुस्लिम कंट्रीज़, कुछ देश जो कि कट्टरपंथी हैं, ये अब एक हो गए हैं और ये आवाज़ उठाने लगे हैं। यहाँ तक कि Taliban भी बीच में कूद गया और अब Taliban सिखा रहा है कि हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए और भारत के बारे में पता नहीं क्या-क्या आपत्तिजनक बातें बोल रहा है। तो अब हमें Taliban से भी सीखना होगा। यही दिन रह गए हैं। उसके बावजूद परवेज कुरैशी, ये बहुत फेमस नाम है। parvej Qureshi जो है वो चिल्ला चिल्ला कर कह रहा है नुपुर शर्मा अगर हमें मिल जाए तो पीट पीट कर मार डालेंगे। अब ये खुलेआम इस तरीके के बयान दे सकते हैं, इन पर कोई एक्शन नहीं होगा। ओवैसी दिन भर और हर रोज़ हिंदू विरोधी नारे लगाते हैं, भारत माता की जय बोलने पर इन्हें आपत्ति है, गौ माता का मांस खाने में इन्हें कोई दिक्कत नहीं है ना, उनके लिए भी ये पता नहीं क्या-क्या बोलते हैं, पर इनके अगेंस्ट कोई कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। ये जो हैं ये सही हैं, ये अपने धर्म के अकॉर्डिंग चल रहे हैं, इनका ये कहना है। पर अभी जब नुपुर शर्मा के अगेंस्ट कार्रवाई हो चुकी है, उसके बावजूद ये उसे जान से मारने की धमकी दे रहे हैं खुलेआम। अब ये बिल्कुल सही है अपनी जगह, है ना। उसके बाद Qatar चिल्ला रहा है। Qatar ये वही देश है जिसने एम एफ हुसैन, इतने बड़े और इतना फेमस जो पेंटर है, उसको 2006 में हायर किया था हिंदू देवी देवताओं की आपत्तिजनक तस्वीरें बनवाने के लिए। और अब ये भारत के राजदूत को बुलाकर कह रहा है कि भारत को माफ़ी मांगनी चाहिए। तो भारत को क्या करना चाहिए? उसके राजदूत को बुलाना चाहिए, है ना, और उसे भी जवाब देना चाहिए। हमें जो करना था हम कर चुके हैं। हमारी सरकार अपने में इतनी सक्षम है कि वो सब कुछ न्यायपूर्ण सही ढंग से कर सकती है। आपको राय देने की ज़रूरत नहीं है और भड़काने की ज़रूरत नहीं है। अभी चीन में उइगर मुसलमान और Pakistan के खालिस्तान के मुसलमान, चीन में तो वो मुस्लिम जेलों में सड़ रहे हैं, उनके ऊपर कितने खराब ढंग से अत्याचार किए जा रहे हैं और खालिस्तान के मुस्लिम तड़प रहे हैं और उनको ये सब मुस्लिम एक्सेप्ट नहीं करते हैं, है ना। अब ये उनके मुसलमान नहीं है, कुछ करना है, आवाज़ उठानी है तो ये भी आपके मुस्लिम भाई हैं, जाइए उनके अगेंस्ट कार्रवाई कीजिए, उनके अगेंस्ट आवाज़ उठाइए, ना कि भारत को समझाइए कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं।